श्रीव सच्छान सद्वरु साइनान महाराज की जय जय साइराँ नमस्ते दोस्तों वल्कम बैक टू मैं चैनल आज जीस टॉपिक को लेकर हम बात करेंगे यह नॉर्माल जो मिक्सिंग हम लोग करते हैं उसके पर कुछ दिने साप देख रहे हैं कि नॉर्माल मिक्सिंग को पर हम लोग वीडियो दे रहे हैं अपका प्रोडक्शन में तो रसा ट्विस्ट लन चाहते हैं तो अब बैसली हमारा चैनल में जो वीडियो सम दिखाते हैं उसको आप ट्राइब कर सकते हैं हो सकता है कि आपको अच्छा क्वालिटी मिले तो वैसे ही एक प्रोजेक्ट लेके आज मैं आपका समय आया हूँ और यह एक क्लासिकल प्रोजेक्ट है थोरा से टुकड़ा मैं आपको मिक्सिंग करके दिखाऊंगा और उसको मैं लाउडनेस मीटर है लाउडनेस मीटर के जरीए हम चेक करके देखेंगे कि हमारा जो आउपूट जो आ रहा है वह आउपूट हायस्ट आउपूट आरेके नहीं यह मास्टरिंग नहीं है इसके लिए आपको माइनस पहले प्रिविक्स करना पड़ेगा माइनस 6 डिवी या माइनस 10 डिवी की तेमपरचन में उसके बाद उसी प्रिविक्स को लेकर जाना पड़ेगा आप आप मस्टरिंग इंंक अनदर बोट सारे द thesis colonies आफ और इसे संसुल encantat रृप मस्टर कंसल構ं चैंट का मस्टरिंग है यह हमारा जो नानौर्मल करों नर्मल मिक्सिंग को हम एक 0 बी तक प्रिश्र देखे एक नर्मल मिक्स बनाएंगे जो आप लोग करते हैं घर में हैं तो इसका एक बार उपर से हम लोग चल रहे हैं इसे से चैनल विसिकली एक प्लागी ने जिसके अंदर आपको फिल्टर जी मिलेंगे इसको डायमिक्स की सबसे दिखा जाता है यहां पर एक एक स्पाइंडर मिलें यहां पर और साथ मास्टर मीटर यह सब इस तीनों चीज आपको मिल जाएगा एक ही एक प्लागिस के अंदर जिस चैनल स्रिप के उपर आप लगाएंगे उसमें आप यह तीनों चीज आप कांट्रूल कर सकते हैं पहले से इसमें तौरा बहुत लगा हुआ है लेकिन हम लोगों ना भी देखेंगे कि यहां पर भोकाल ट्रैक जो है भोकाल जो फाइनल कुछ है यहां पर बोल है कुछ बोल डूप्लिकेट है सब क्या है एक एक जल्द सुन लेते हैं इसमें कुछ मिक्सिंग तो हाई नहीं मिक्सिंग क्या हुआ हाई नहीं और टॉनल कॉल्ड जो है थोड़ा बहुत अज़स्ट करके छोड़ दिया है लेकिन अभी हम आपको दिखाएंगे कि वोकाल को एक ठीक ठाक पॉलिश जगा तक लाने के लिए क्या क्या करना पड़ेगा और उसके साथ साथ जो इंस्ट्रों बज़ रहा है उसको कैसे आप हाराइट करेंगे और अच्छा सा मिक्स लेवल आप उसको दे सकते हैं चलिए चेक कर लेते हैं इसका क्या है इसका जो देखिए इसमें लो पास फिल्टर जो है सेवेंटी टू तक सेवेंटी तक करता हूं मैं थोड़ा सा याड़ चाहिए हमको और इसका लेवल तुरसा बराता हूं मैं इसका मीड रेंज तुरसा करता हूं मैं क्यूंकि अच्छा सा मीड रेंज वाली सिंगर ही है अच्छा टूनालकॉल दे रहे हैं तो मैं इसको तुरसा इस तरह से हमाएं बैदन्स किया यह मीड रेंज के लिए है लो मेड फ्रिक्वेंसी के लिए मैं तुरसा ऐसे कुछ करूंगा कि कि 700 हर्ट का सब्सक्राइब मैं इसको और इसका लो है लो फ्रिकेंसी तुरसा लो फ्रिकेंसी को हम 75 तक रखेंगे कि यहां पर देखिएगा 70 हर्ट तक अल्रेडी अपर स्विट्र लग हुआ है इसलिए मैं 75 करता हूं और इसका जो गैन है फुरसा बार लेता हूं इसको मैं पहले सुनता हूं इसका क्या हाल है एक्चुलिए कि आखियान में डारत गुलाँ कि आखियान में डारत गुलाँ मचावत का नहां इसका नीचे 11 कंबिशन लगवा है इसको हाल कैसा है कियान में डारत गुलाँ इसका आप्टर कीतना देश है। दिखेती हैं इना ना कि इतना आट और्पूट हमको नहीं चाहिए तुरह सा कम करते हैं कि क्यां कि काटा को बाूंस भूंछ होना चाहिए जो काटा है काटा गोंस करेंगे तोora का इसा नहीं लगता है कि उसका गला गुर्ट के बैट हुआ है ऐसा नहीं लगता है लगता है कि यहां पहुगा रहा है तो यह को यहां पर लट गांगे इसंक फिर्दश अपर होगा रही है। है आखियान में डारत गुलार मच्छावत कान ठीक तक लगड़ा है तो आसा हाइस कम लगड़ा है मेरे को आज को देखते हैं कि आखियान में डारत यहां पर मैंने कोई डानमिक्स मतलब कोई यूज नहीं किया नहीं कि यह जो अपका एक्सपेंडर है इन दोनों को मैंने और इनके जगह में मैंने सी अधरी यह जो का शिर आए इसको हमाने देखिए इसका आ इसका आथपूट लेवल निवी टीक्तरि यार रहा है तो मैं ऐसा करता हूं कि आभी इसको ऐसे रहते हुए इसके साथ जो है तब्ल सब्ला को मैं बैलेंस करहां आँगा इसको मैं छोड़ तबला है आपको इधर है तो इसको सुलो करके सुनते हैं इसमें भी हमने क्या रखा है यहां पे यहां पे आप लोग हमस्तों देजाएगा जब भी आपको इसका अगर जाएंगे उसका ठीक है उससे जदा चली जाएगा तो साउंड खड़ा हो सकता है ऐसा ने कि खड़ाप होई जाएगा लेकिन कीविए इसके लिए जो आपको पिक रिलेशन लेवल जहाँ तक रखना है इसको आप सोच समझ कर रखेगा लेकिन खास तरफे जो माइनस त्री टक जाता है अगर फिक लेवल ठीक है माइनस त्री के नीचे जाएंगे तो ओबर कंप्रेस्ट हो रहा है ऐसा कुछ लगेगा सुनने को तो ड्राम्स या बास गीटार इसका टोन भी हम लोग कभी कवर माइनस टेंदी तक भी हम पिक लेवल दे जया रहा है कभी का बार्णे सनुट मुदन माइनस त्री डीवी है माइनस टू के असमस जा रहा है मैनस त्री तक नहीं जा रहा है इसका आँड कर चेक करेंगे लेवल से गब लीजे आउट लेवल बहुत अच्छा बोल रहे है इसका गइन देंट करते है हम थोड़ासा आउट्पूट बढ़ा लेते हैं इंपूट बढ़ाते हैं जैसे मैं इंपूट बढ़ाया तो यह माइनस फाइब तक चले गया है इसलिए मैंने 33.4 आपको देखने पड़ेगा माइनस 3 तक जा रहा है कि नहीं तो माइनस 3 माइनस 4 तक जाएगा ठीक है कि जब स्लैपिंग मूड में जब कोई चाटी मार रहा है बहुत जोड से तो वह माइनस 3 माइनस 4 जाएगा लेकिन जो रिदक्शन होना चाहिए माइनस 3 तक जाएगा तो ठीक है तबला के लिए धोला के लिए इतना माइनस 3 माइनस 4 तक भी चलेगा ठीक है तो हम इसको एसा रखते हैं 76 को पहले ही लगा दिया अब उसके बाद जो एक्यूज है इक उसको हमने यहां पर लिए एससल एक्यू लिए हमने सालिट लॉजिक का और इ चले देखते हैं इसका टॉनल कर्ड़ कैसे आता है हाई का जो फ्रिक्वेंसी है तो आप अधिक असपास रखेंगे और इसको हम देखेंगे कि इतना सिविलेंस आता है मतलब जो यह साउंड कितना आता है साथ में भी देखना पड़ेगा इसका जो आउट्पूट जा रहा है यह आउट्पूट माइनस 5 तक रहेगा तो ठीक है अगर ज्यादा जाएगा तो इसको यहां से हम कम कर सकते हैं यह तक ठीक है माइनस जो माइनस 10.3 रखा इसका वाल्यू ठीक है अब ही हम लोग क्या करेंगे इसमें पहले से कुछ रिवाब दिवा हुआ है थोड़ आसा रिवाब हम इसमें डालेंगे अब इसके लिए 3-4 चेक करना परका 3-4 रिवार्ब में है इसलिए मैं 3-4 दिया है थोड़ आसा हम डालेंगे एक तो रिदिम सेक्शन में या रिदिम जो कैटा करें जाता बला बगारा जब भी है इसमें आप डिले दे नहीं सेकते लेकिन जिसमें आप आपको मतलब सूर मिल रहा है थोड़ा बहुत ही लाइट आप रिवाब दे सकते हैं डिले बिलकुल नहीं तो यह ज मिल रहे हैं कि बहुत ही हलका सा एक रिवाब जा रहे हैं ठीक है तो स्पीकर से शांसा शांसा आवाज आएगा ज्यादा रिवाब देंगे तो इसलिए थोड़ा सा आपको देना पड़ेगा इसका मतलब सूइपनिस के लिए और कुछ नहीं अभी जो भोकल है वोकल के साथ आप तबलए को बैलेंस करना पाड़ेगा में की टरहिए इसको सबस्क्राइब करना थे अपकर दारत जैना पड़ेगा कि मास्टर निंदेंटेविल कहा तक एसफिज़ आप सबको बैलेंस करना आए ढारत गुलार ओं किया आध्यान में डारत गुलार थे इतना ही हमने तब लेको अब इसके साथ क्या जाता है और इिम इस्टमेंट क्या है यहां बेश्य मिश्चुमेंट का जा उन एक लिए इसका भी एक लिए पहले टोन चुन पहलेगे अगर ठीक ठीक लगा तो कर दो हम इसको एप्ला है कर देंगे पहले क्या सा था इसा कुछ साहर्ट टोंता लेकिन इसको वाइसे रहने दिए जैसा था को चैलिए इसको आज़स्ट करते हैं सिसके बालेंस करते हैं तब्ले के साथ और वोकल के साथ कि फोकल और और पहले से सेट कर लिया हमनों को ने अभी इसके साथ ड्राम्स को जाएंगे अभी भोकाल का जो ट्रैक थास को मैं म्यूट कर दिया अभी तबला और जो ड्राम्स है कि उसको सुनते हैं कि दोनों को एक साथ जब सुनेंगे आपको बतलग जाएगा कि सबके साथ अच्छे से मिक्स हों चाहिए ऐसा नहीं कि दोनों के साथ दो इंस्ट्रूमेंट चल रहे यहां पर यह ठीक ठक लेवल पर जा रहे हैं कि नहीं सुनने के लिए लेकिन आपको तो ठीक लगए रहा है इसको फोकल के साथ सुनते हैं आखियान में डारत गुलाँ साथ में देखिए यहां पर जो पीक लेवेल है माइनस 16.2 एवेरेज यहां पर आया है इसके साथ हम देखेंगे और क्या क्या है तो सुलो को उठा देते हैं अचा यहां पर साइड भोकल को सुनते हैं साइड बोल क्या क्या कर रहे है आचा अलाफ है इसमें वरत इसमें नगेगा यह जो रिवर्ब के लिए जो चेमल लगा हुआ है यह रिवर्ब चेमल एक्टुरी बाइपस किया है automation है इसके अंदर इसको हम अगर ऑन भी करेंगे तो हो जाएगा कि यहां पर यह तो साइड भोकल है साइड भोकल मतलब इस में भूकल को सापोर्ट करने के लिए जा रहा है तो इसको एक बार में भूकल के साथ सुन लेते हैं आखियान में डारत गुलाँ ताकि यह में भूकल को डिश्टर ना करें यह क्या था अचा यह तो एक पाकर सेफ इंस्टुमेंट लग रहा है तो इसको हम सुन ले था है इसके साथ इतना रखता हूं और कुछ तो यहां पर ऐसा कुछ आई नहीं कि उसको पाकियान में गया है इसको सुनते है निकी आपटे ना में गूलाँ आखियान में डारत गुलार इसको पर भी इससेल चैनल का जो है टोन आलकोलिटी पनने के लिए अलड़ी है वे दिर रखा है आप चाहे तो और भी थोड़ा सा इनस कर सकते हैं देखिए इसमें आपको जड़ा से जादा लो तो सुने नहीं दे रहे और इसको लो अगर पैडिंग टोन में जड़ा रहेगा तो दूसरे लों के साथ डिस्टर्विंग करेंगे इसलिए इसको हम काट देते हैं चीक टाक है अब होकल के साथ सुनता है ज़्यान में डारत गुलार मचावत का नहीं ज़्यान नहीं होना चाहिए जो पैडिंग है पैडिंग जदा न बूला अखी अन्मीड बास भी चल रहा है वास गिदर करते हैं सुनते हैं आगे नहीं यह उतना तो सिंदेशाद से बजा हुआ बास गीरा टोन है इसको हम ज़्यादा चरकर नहीं कि यह और यह प्रसेस टोन है इसको हम चरकर ना कर तो अच्छा है सुनते हैं रिद्म के साथ क्योंकि रिद्म के साथ बस्ड़ चलता है तो चले सुनते हैं तो इतना रहेगा तो सब ठीक ठाक है स्ट्रिक सुना दे रहा है यहां पे एक चीज लगा हुआ है आखियान में डारत गुलार आखियान में डारत गुलार मचावत कान्हा बीरज में घूम अब देखिये इस जगह में ऐसा लगड़ा है सब कुछ आजाने के बाद तबला बहुत पीशे रहे गया है तो इसके लिए आपको क्या करना पड़ेगा थोरा सा तबले को बढ़ा के देखना पड़ेगा कि भोकल के साथ तबला ठीक ठाक जा रहा है कि नहीं तो ऐसा पैट जो है उसका ज्राम स्टून को तो ऐसा कम करता हूं अब देखिए इसके साथ साथ जो साइड भूकल था थोरा सा कम लगड़ा है उसके थोरा सा हम एट करते हैं आँखियान में दारत गुलार मचावत कान्हा दीरज में घूम मचावत कान्हा आप यह सीथार भी है पार आप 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 हाँ आप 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 उत्वाइब टूओ एक नाजाम दूऊ एक नाजाम दूओ एक नाजाम दूऊ इन आजाम दूऊ है तो एक यह था यह टेंटेटिव बैलेंस मतलब हांड़ेट पाट्संट फिक्स्ट वालेस तो नहीं था टेंटेटिव बैलेस के विए कम टाइम में आपको अगर कुछ देना है तो ऐसे देने बैलेस आप तो कर लिया इसका वाद इसको आपको लेवल देना है जिरुड भी त कैसे देंगे कि अभी आपका जो लेवल आ रहा है तो कैसे देंगे चली देखते हैं इसके लिए आपको क्या करना पड़ेगा एक जगा से जहां से हम लोग सुन रहे थे एक से माल लीजिए जगा हमने सेट कर लिया कि इस जगा को हम मतलब एक्सपोर्ट करेंगे और इस जगा को सुनते हुए हम लोग बैलेंस किये थे यहां अभी देखते हैं ओवर आल जो बैलेंस है ठीक ठाक लग रहे कि नहीं तेंडिटीव एक बैलेंस आपको करना पड़ेगा और इसके साथ आपको यहां पे यह भी चेक करना पड़ेगा कि इसका आउट्पूट क्लिवल कितना देखते है ठीक है आपको करना है तो आप क्या करेंगे यहां पे आपको लेना पड़ेगा मैं साज करता हूं जैसे कि एक लिए लवान वाण मेकिमाजर अल्टी मेक्सिमाजर यह यह अपन्हें देख आओगा पिछली एपिसिट में हम लोग ने फ़िए जरृओं जी बन सिसकंटामेगा की इसके बाद और और वी बहुत सरे में अध्योंस के लेखिन एक एक करकिए मैं आप दिखा रहा हूं क इसका भी काम क्या हो सकता है देखिए इसका यह है यह है यह ल 1 आल्टर मैक्सिमाइजर बहुत कम टायम में आप आपका जो प्रोडक्शन है जो मिक्सडाउन अपने किया है उसको मैक्सिमाम लेबल दे सकते हैं आपको जिरू डिवी तक हम लोग क्या करते है मैनस 0.1 डिवी तो यह जो आउट सिलिंग इसको जिरू डिवी रखा हुआ है इसको मैनस 0.1 डिवी ऐसा कुछ किया है जिस प्रोजेक्ट में आप काम कर रहे है उस प्रोजेक्ट को आपको देखना पड़ेगा कि यह 24 बीट में रेकोर्ट हुआ कि नहीं अगर 24 में 24 में अगर अपने प्र छोड़ दीजी इस पे कुछ चेंजर नहीं है और इसका जो शेपिंग भी आपको ऐसा जो है फोड़ा सा इसको रखिएगा अब यह आपको चेक करना पड़ेगा यहां पर यह पर डॉमें कौन सा है आप कौन सा डॉमें में इसको मैक्सिमाज कर चाहते हो तो अधर के बाद इसका डिलिज रेट वांड पॉइंट जो है इसको वांड पर में रखिएगा और प्रेशल जो है अभी गाना को चलता हुए त्रेशल को आपको धीरे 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 नीचे लाना पड़ेगा तब तक लाना पड़ेगा जब तक आपका है पीक लेविल माइनस 0.1 डि करूंगा तो उसका लाउड नेज बड़ेगा आप अगर इस वीडियो को हेटफोन में सुन रहे है या नियार फिल्प मोइटर में सुन रहे है तो अब यसली उनका वालिम थोड़ा सा कम कीजिएगा नहीं तो आपका साउंड आपका इतना सा लाउड साउंड आपका मतलब देमेज कर सकता है तो मैं पहले से आपको वानिंग दे रहा हूं थोड़ा सा कम करके रखिए भल्यम को चलिए सुनते हैं आखी आन में दारत बुला आप देख रहे हैं यह माइनस जिरो पॉइंट वाल डिवे तक आगया है और अपका इसका और एक चीज़ चेक करना पड़ेगा इसमें आर्मेस कितना है आर्मेस दे दीजिए तो आर्मेस भी आपको सो करेगा आपके आन में डारत गुला अगर मैं इसको बैबस करता हूँ तो देखी क्या आदर तो आई आर्मेस बहुत नीचे लेकि थार्टी तक आर्मेस चल रहा है लेकिन आपको टेंट तक तो उठाना ही है कैसे भी करके अच्छे और आपको अग्याए यह नहीं आपको तो उठा तो मैं बाइपास को आफ कर दे रहा हूं इसको ओन कर रहा हूं और सुनिये जो प्रोडक्शन पहले था और उसके बाद जो प्रशन भी आया है दोने में फरक देखिएगा कर देखिएगा आँखियान में दारत गुलार मचावत कान्हा विरज में घूम मचावत कान्हा विरज में घूम तो फ्रेंड्स आपने देखा यहां पर इसका आरे में माइनस टें तक था और इसका जो फाइस प्रोजिशन था वो था माइनस जिरो पॉइंट वान डिवी यह यहां पर सब्सक्राइब के लिए आप घर में जब कोई क्लासिकल मुजिक या कोई छोड़ा मुजिक काम कर रहे हो तो इसको फटाफाट मिक्स करके यूट्यूब में देने के लिए बोलिए और कुछ भी बोलिए किसी दोस्को देने के लिए फटाफाट मिक्स करके इसको अगर हाइस्ट लेवल में आगर नहीं चोनेंगे तो उस सुनने को तुरा से उतना मज़ा नहीं आएगा तो मज़ा नहीं आएगा क्लारिटी नहीं आएगा इसलिए मैं कहता हूं जब यह आप कुछ ऐसा कुछ प्लैनिंग करोगा कि कुछ प्रशर देना है तो आप इस तरह से उसको प्रशब दे सकते हैं लेकिन हाँ आप इसको देखेगा यह लेकिन नहीं है अपने जो मिक्स किया था मिक्स साउंड को अपने फ़रसा पांप पकरके और इसको फ़रसा प्रशाड देखे आपने मायनाश 0.1 डिपी तक रिश्टे अब तो पता ही है आपको पो किशा करक्स कीजाए और हमारे वीडियो का अखरा लेगे तो आप जरूर इस को लांग श्राइब कीजएगा मिलते हैं मतलेग vari झाल झाल